हेलो, जय हिंद साथियों, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है आपके अपने प्लेटफॉर्म DSL learning पे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि बहुत ही अच्छे, एकदम शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद मिजाज में होंगे। जल्दी से एक बार कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर दीजिए कि आवाज वगैरह सब कुछ ओके हो, फिर अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। दरअसल आज दोपहर की क्लास हो नहीं पाई है, मतलब किसी कारणवश, और ये जो अर्थमेटिक वाला टाइम था इस पे अभी हम आपका एडवांस लेके आए हैं। क्लियर जी? चलो यहाँ ध्यान देना, आज ज्योमेट्री हमने शुरू किया था और साहब मैं आपसे बता दूं, ज्योमेट्री में सबसे पहला टॉपिक लाइंस एंड एंगल्स हमने डिस्कस कर लिया है। क्या? लाइंस एंड एंगल्स हमने डिस्कस कर लिया है। और प्यारे आज की जो कहानी होगी वो ट्रायंगल से इसकी शुरुआत होगी। बाकी सारे टॉपिक्स जो ज्योमेट्री में आते हैं वो सब कुछ मैं लिखवा रखा हूं, ठीक है। ट्रायंगल के बाद फिर क्वाड्रिलेटरल पढ़ेंगे, क्वाड्रिलेटरल के बाद सर्कल पढ़ेंगे, सर्कल के बाद कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, फिर इसके बाद ज्योमेट्री की कहानी की द एंड करने के बाद सभी को गुड इवनिंग है, नमस्कार है। जितने बच्चे फिलहाल लाइव सेशन में जुड़े हुए हैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है। चलिए ध्यान दीजिएगा, उम्मीद करता हूं कि लाइंस एंड एंगल्स के दोनों लेक्चर को आप बहुत बेहतरीन तरीके से समझे होंगे और उसका रिवीजन जरूर जारी रखिएगा, क्योंकि उन उन्हीं छोटे-छोटे स्टेप्स की मदद से फिर अपनी कहानी को आगे बढ़ाएंगे। और आज ट्रायंगल की शुरुआत करते मैं गारंटी देता हूं, सब्र बनाए रखना साहब, पेशेंस कायम रखना। ट्रायंगल इतने मजेदार तरीके से आज तक नहीं पढ़ा होगा आपने। मैं ये नहीं कह रहा कि अभी तक पढ़ा ही नहीं होगा, लेकिन इतने मजेदार तरीके से नहीं पढ़ा होगा। और गारंटी देता हूं कहानी की बस शुरुआत होने दो, खूब पेशेंस के साथ, पेन पेपर के साथ बैठे रहिए। आओ साहब ट्रायंगल की शुरुआत करते हैं। हकीकत बताऊं तो ज्योमेट्री का सबसे हीरो टाइप का जो चैप्टर है ना, ट्रायंगल है। क्लियर? और आप देखेंगे जब मेंस लेवल का जो क्वेश्चन आता है ssc cgl में, उसमें ट्रायंगल का बहुत बड़ा जो ज्योमेट्री सेक्शन से आता है उसमें ट्रायंगल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कई बार आपको ये देखने को मिलेगा कि सर्कल और ट्रायंगल मिक्स करके क्वेश्चन दे दिया, कई बार आपको ये देखने को मिलेगा क्वाड्रिलेटरल एंड ट्रायंगल मिक्स करके दे दिया। तो ट्रायंगल में जो कुछ भी मैं आप सभी को पढ़ाऊंगा, ध्यान देना, ट्रायंगल के अंदर जो ट्रायंगल के सब टॉपिक्स जो कुछ भी आपको पढ़ाऊंगा उसके बारे में मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूं। सबसे पहले तो ट्रायंगल का बेसिक इंट्रोडक्शन, एकदम पेशेंस बनाए रखना, और जितने भी बच्चे देर से लाइव जुड़ते जा रहे हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है। पेन पेपर खोल के बैठिए साहब, क्लियर। और ये जितने भी टॉपिक्स के नाम, ये ट्रायंगल के सब टॉपिक्स लिख रहा, लिख रहा हूं, ये आप भी नोट कर लो ताकि जब आपको ट्रायंगल पढ़ा के मैं खत्म कर रहा हूं तो उस पेज पे जाना और मैच करना कि अरे जो हमारे सर ने पढ़ाया था क्या वो सारे टॉपिक्स क्लियर हैं या कुछ बाकी रह गए हैं। क्लियर? चलिए, पहला तो बेसिक इंट्रोडक्शन समझाऊंगा साहब ट्रायंगल के बारे में, और ये बेसिक इंट्रोडक्शन इतना इंपॉर्टेंट होगा, मैं गारंटी देता हूं आपने पढ़ा तो होगा लेकिन इतने मजेदार तरीके से नहीं पढ़ा होगा, वो आज की कहानी में क्लियर होगी। क्लियर है साहब? उसके बाद एंगल सम प्रॉपर्टी, क्या एंगल सम प्रॉपर्टी, ये आप बचपन में जब पढ़े होंगे तो नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे। क्लियर है साहब? ठीक है। इसके बाद आपको एक और कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, exterior angle, exterior angle property, मतलब ट्रायंगल के एक्सटीरियर एंगल के बारे में समझाऊंगा साहब। उसके बाद फिर कहानी होगी equal sides, equal angles, opposite sides of equal angles are, माफ कीजिएगा, अपोजिट, इसी छोटी सी जगह में सबको एडजस्ट करना है। Opposite sides of equal angles are, equal angles are always equal. ठीक है भाई। उसके बाद जो ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट समझेंगे वो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। ये सारी बातें बताना जरूरी है क्योंकि पता चलता है पूरा चैप्टर खत्म हो गया, बच्चे को पता ही नहीं है कि ट्रायंगल के अंदर हमें क्या-क्या टॉपिक, क्या-क्या कॉन्सेप्ट पढ़ना था। ठीक है ना। एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, ठीक है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम जहां से जन्म लेता है वही बेस प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, और बेस प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम जन्म कहां से लेता है तो सिमिलैरिटी से। ये सारी बातें इसलिए लिख रहा हूं ताकि आप कहीं से भी पढ़ो, कोई जरूरी नहीं कि आप मेरे से ही पढ़ो, कहीं से भी पढ़ रहे हो तो इन सभी टॉपिक्स का नॉलेज होना चाहिए। ठीक है। सिमिलैरिटी के बाद साहब centres of triangle, centres of triangle clear है। उसके बाद एरिया ऑफ ट्रायंगल। अब इसी सेंटर्स ऑफ ट्रायंगल में ही आपको इनसेंटर, सरकम सेंटर, ऑर्थोसेंटर, ये सारी चीजें पढ़ाऊंगा। ठीक है। एरिया ऑफ ट्रायंगल, और एरिया ऑफ ट्रायंगल के बाद इंडिविजुअली हर ट्रायंगल के बारे में, इंडिविजुअली हर एक ट्रायंगल के बारे में पढ़ेंगे। मतलब ट्रायंगल इतना समझ लो कि ज्योमेट्री जो पूरा बेस्ड है वो ट्रायंगल पे बेस्ड है। क्लियर है इतनी सी बात? चलिए।
एक भाई पूछता है कि सर आपका नाम क्या है, इसे छाप लो, नाम भी बता देंगे। नाम NIKHIL CHAUDHARY है। कभी भी कोई भी टॉपिक पढ़ना हो, टॉपिक का नाम लिखो यूट्यूब पे, बगल में NIKHIL CHAUDHARY लिख देना, आ जाएगा साहब। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया हो या आपने लिख लिया हो। आइए अब कहानी की शुरुआत करते हैं। आप पेशेंस बनाए रखना, इतना बताना जरूरी था। अगर आप बिल्कुल बेसिक से हैं, बिल्कुल फ्रेशर स्टूडेंट हैं तो भी आपके लिए जरूरी है, और जिनको चीजें आती हैं उनके लिए भी जरूरी है। क्लियर? आओ भैया, गुरु triangle की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं इसके डेफिनेशन की बात करूं, खूब ध्यान से समझना। सबसे पहले मैं इसके डेफिनेशन की बात करूं कि triangle का डेफिनेशन क्या होना चाहिए। अ प्लेन ज्योमेट्रिकल फिगर, ध्यान देना, a plane geometrical figure, a plane geometrical figure, a plane geometrical figure which is bounded by, which is, which is bounded by, which is bounded by three line segments, three line segments, a plane geometrical figure which is bounded by three line segments is called, is called triangle. ये छोटी सी बात लगभग सबको पता होनी चाहिए, नहीं भी पता है तो ये एग्जाम में नहीं पूछेगा, लेकिन अगर कहानी की शुरुआत कर रहे हैं तो इतना बताना जरूरी है। ध्यान दीजिएगा, a plane geometrical figure which is bounded by three line segments is called triangle. मतलब तीन रेखा खंडों से, तीन रेखा खंडों से घिरी हुई आकृति को, तीन रेखा खंडों से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। क्लियर है? अब ये बताना थोड़ा सा बेतुका हो जाएगा क्योंकि आप ग्रेजुएट हैं कि त्रिभुज की तीन भुजाएं, तीन शीर्ष, तीन कोण, इतना नहीं है। क्लियर है? ये triangle का डेफिनेशन हुआ। अगर इसके आगे की मैं कहानी बताऊं तो टाइप्स ऑफ triangle, अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। टाइप्स ऑफ triangle खूब प्यार से समझने की जरूरत है साहब। त्रिभुज के कितने प्रकार होते हैं, जितने भी बच्चे फिलहाल लाइव सेशन में देख रहे हैं या जो लाइव सेशन के बाद हैं, त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? तो आप में से सामान्यतः बहुतों का आंसर ये होगा कि सर जी तीन प्रकार के। लेकिन अब ध्यान देने की बात यह है साहब, डेफिनेशन तक तो कोई बहुत बड़ा रोल नहीं था, लेकिन अब समझने की जरूरत है। गुरु ये त्रिभुज है आपका, क्लियर? इसका नाम लिख दूं मैं, इसका नाम लिख दूं triangle ए बी सी। ध्यान दीजिएगा, त्रिभुज को दो आधार पे बांटा गया है। पहला on the basis of, on the basis of sides, मतलब भुजा के आधार पे, उसके बाद on the basis of angles. अब खूब प्यार से समझते चलना है भाई, on the basis of angles. त्रिभुज को दो आधार पे बांटा गया है, एक भुजा के आधार पे और एक कोण के आधार पे। क्लियर है? एक भुजा के आधार पे और एक कोण के आधार पे। प्यारे, भुजा के आधार पे भी त्रिभुज के तीन प्रकार होते हैं। भुजा के आधार पे भी त्रिभुज तीन प्रकार के हैं। स्केलन ट्रायंगल, कौन सा? स्केलन ट्रायंगल है भाई, इसे हिंदी में विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, हिंदी में विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। चलिए, दूसरा है आइसोसेलेस ट्रायंगल, दूसरा है आइसोसेलेस ट्रायंगल, इसे हिंदी में समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं, हिंदी में समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। खूब प्यार से समझना, यहां अब तुम्हारे नॉलेज का टेस्ट होगा और चीजें गलत करने की संभावना तुम्हारे पास ज्यादा होगी, ज्यादा गलती करोगे। जितनी भी नॉलेज है, अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हारे पास ट्रायंगल के बहुत बेहतरीन नॉलेज है तो बर्दाश्त किए रहो, आगे अभी कहानी पता चल जाएगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल, उसके बाद तीसरा है इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब समबाहु त्रिभुज। क्या? समबाहु त्रिभुज है भाई। पहला स्केलन ट्रायंगल जिसे विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, दूसरा आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं, तीसरा समबाहु त्रिभुज। ये सभी भुजा के आधार पे त्रिभुज के नाम हैं। क्लियर? ये सभी भुजा के आधार पे त्रिभुज के नाम हैं। कोण के आधार पे देखा जाए तो भैया पहला होगा एक्यूट एंगल ट्रायंगल, पहला एक्यूट एंगल ट्रायंगल जिसे हिंदी में न्यून कोण कहते हैं। मात्रा में अगर कहीं गलती हो तो साहब संभाल लेना, हिंदी में इसे न्यून कोण त्रिभुज कहते हैं। दूसरा राइट एंगल ट्रायंगल, दूसरा right angle triangle, right angle triangle जिसे हिंदी में समकोण त्रिभुज कहते हैं, हिंदी में समकोण त्रिभुज कहते हैं। और तीसरा है ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। क्या? तीसरा है ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल जिसे हिंदी में अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। क्या? अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। अब मेरी बातों को खूब प्यार से समझना। त्रिभुज को दो आधार पे बांटा गया है, क्लियर है? त्रिभुज को दो आधार पे बांटा गया है, एक भुजा के आधार पे और एक कोण के आधार पे। भुजा के आधार पे भी त्रिभुज के तीन टाइप होते हैं, पहला स्केलन ट्रायंगल, दूसरा आइसोसेलेस ट्रायंगल, तीसरा इक्विलेटरल ट्रायंगल। स्केलन ट्रायंगल को हिंदी में विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, दूसरा आइसोसेलेस ट्रायंगल को हिंदी में समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं, तीसरे को समबाहु त्रिभुज कहते हैं।
कोण के आधार पे त्रिभुज को तीन भागों में बांटा गया है, तीनों का नाम इस प्रकार से है। एक एक्यूट एंगल ट्रायंगल जिसे हिंदी में न्यून कोण कहते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल जिसे हिंदी में समकोण त्रिभुज कहते हैं, और ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल जिसे हिंदी में अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं। समझने की बात यहां पे यह है प्यारे, जैसे ही मैंने आपको बताया कि साहब विषमबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज एक ऐसा त्रिभुज जिसकी कोई भी भुजा, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी कोई भी भुजा आपस में बराबर ना हो। अभी लग रहा हो कि आसान, लेकिन दो मिनट का टाइम पेशेंस के साथ बने रहना, सारे नॉलेज का टेस्ट हो जाएगा यहीं पे। प्यारे विषमबाहु त्रिभुज का मतलब आप लोग आज तक यही जानते हैं कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी कोई भी भुजा आपस में बराबर ना हो। विषमबाहु त्रिभुज का मतलब आज तक आप यही जानते थे कि जिसकी कोई भी भुजा आपस में बराबर ना हो विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। क्लियर ना? ध्यान दीजिएगा। समद्विबाहु त्रिभुज का मतलब आप ये जानते थे कि एक ऐसा त्रिभुज जिसकी कोई भी दो भुजाएं, कोई भी दो भुजाएं, कोई जरूरी नहीं है ये दोनों है भाई, हो सकता है ये भुजा और ये वाली भुजा, हो सकता है ये वाली भुजा और ये वाली भुजा। एक ऐसा त्रिभुज जिसकी कोई भी दो भुजाएं आपस में बराबर हो उसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। और एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं। इतनी बातें सबको पता है, इतनी बात सबको पता है। और सारे स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे सर जी इतनी आसान बातें तो सिखा रहे हो, फिर कह रहे हो कि अभी सारे ज्ञान का टेस्ट हो जाएगा। अब वो पल आ गया है। पेशेंस के साथ अगर आपको लगता है साहब कि हाँ सर जी मुझे बहुत कुछ पता है ट्रायंगल के बारे में, बेटा अब छोड़ के कोई मत जाना। और अगर लगे कि हाँ जान थी इस बात में, तो साहब अपने दोस्तों में शेयर करते चलना। अब मेरी बात को ध्यान सुनिए प्यारे, बहुत बड़ा टास्क नहीं दे रहा मैं आपको, बहुत बड़ा टास्क नहीं दे रहा हूं मैं आपको। मैं बस इतना कहता हूं कि एक त्रिभुज है, एक त्रिभुज है एबीसी, खूब प्यार से समझिएगा, एक त्रिभुज है एबीसी जिसकी एक भुजा की लंबाई दो सेंटीमीटर और एक भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर और एक भुजा की लंबाई सात सेंटीमीटर। प्यारे जरा बता दो किस टाइप का त्रिभुज है भुजा के आधार पे। मैं बस आपसे ये पूछ रहा हूं कि भुजा के आधार पे किस प्रकार के त्रिभुज है, बस इसका नाम बता दो आप। भुजा के आधार पे ये त्रिभुज किस प्रकार का है, विषमबाहु, समद्विबाहु या समबाहु, स्केलन ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल और आइसोसेलेस ट्रायंगल। एक बार कमेंट सेक्शन में सबका कमेंट आ जाना चाहिए। और जितने बच्चे फिलहाल लाइव सेशन में हैं, लाइक रुकना नहीं चाहिए गुरु, क्लियर है जी? सभी बच्चों का प्लीज इस बात पे कमेंट देना जरूरी है माय डियर, क्योंकि नॉलेज का टेस्ट यहीं से होगा। क्लियर है? एक बार जल्दी से सबका कमेंट आ जाना चाहिए।
जी बहुत से बच्चों का आंसर विषमबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज। और बच्चों, और जितने भी बच्चे हैं जल्दी से एक बार, अरे एक बार भुजा के आधार पे बताओ कैसा त्रिभुज है। सैफी भाई, I love you my dear sir, very good. भुजा के आधार पे कैसा त्रिभुज है एक बार बताएंगे जरा। अरे यार अभी समझाया, खूब ध्यान समझो, अभी आप लोगों को समझाया कि भाई मेरे, हाँ वेरी गुड, अभी सबकी कहानी बताऊंगा। भाई मेरे कोई भी ऐसा त्रिभुज जिसकी कोई भी भुजा आपस में बराबर ना हो, जिसकी कोई भी भुजा आपस में बराबर ना हो, वो विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। रे बदमाश, ये एक बार जरा देखो जरा, इस त्रिभुज की कोई भी भुजा आपस में बराबर है क्या? इस त्रिभुज की कोई भी भुजाएं आपस में बराबर है? बिल्कुल नहीं है, तो विषमबाहु त्रिभुज। अगर कोई दो भुजाएं आपस में बराबर होती तो समद्विबाहु त्रिभुज, और तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो जाती तो समबाहु त्रिभुज। सब बस यहां पे बहुत से बच्चे विषमबाहु त्रिभुज लिख तो रहे हैं, लेकिन आप सारे गलत हो। वेरी गुड, सबके सब गलत हो। अरे भैया एक बात बताओ, बच्चा पैदा हुआ नहीं, नाम कैसे रख दोगे? तुम उस प्रजाति के आशिक हो भैया, पहली नजर में फैमिली प्लानिंग कर लेते हो, मतलब लड़की सेट हुई नहीं कि बाल बच्चे का नाम भी रखना शुरू कर देते हो, हैं भाई? मतलब लाइब्रेरी में गलती से कोई एक खूबसूरत सी लड़की आके बैठ जाए, अरे बाप रे बाप, क्या बताएं। कुछ इस प्रजाति के विद्यार्थी होते हैं कि पता नहीं मुन्ना मुन्नी सबके नाम सोच लेते हैं कि क्या नाम रखना है, बचवा का नाम का होना चाहिए, ए ओ के नाम राम दुलारी, ए ओ के नाम राम दुलारा है भाई, गजोधर। आओ प्यारे, सबका गलत है। अरे पहले ये तो देखो कि ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा। ट्रायंगल का नाम तो तुमने दे दिया गुरु कि साहब विषमबाहु है कि समद्विबाहु है कि समबाहु है, पहले ये देखो कि ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा। बच्चा के नाम बाद में रखिए, पहले सेटिंग तो करो। है भाई, बियाह भइले नहीं के मतलब हमारे बिहार में एक कहावत है, कटहर अभी गाछिए पर बा तो के होठ में तेल लगावे लगल जा। हाँ? चलिए आइए, अब मेरी बात को सुनिएगा। सबसे पहले किसी भी ट्रायंगल का नाम देने से पहले किसी भी ट्रायंगल का नाम देने से पहले, ए चुप हो जाओ, स्केलन ट्रायंगल मारे, अगर अभी ऑफलाइन क्लास में तो कान के नीचे खींच के लगाते हैं हम स्केलन ट्रायंगल, गधा कहीं के। चलो यहां ध्यान दो, यहां सीखने की जरूरत है साहब, यहां से बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। मैं कह तो रहा हूं ट्रायंगल बहुत जगह आपने पढ़ा होगा साहब, ऐसा ट्रायंगल देखने को नहीं मिला होगा, मतलब ऐसी क्लास देखने को नहीं मिला होगा। किसी भी ट्रायंगल का नाम लिखने या बोलने से पहले सबसे पहली बात आपके मानस पटल में यह छाना चाहिए कि ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा, ट्रायंगल बनना पॉसिबल है कि नहीं है। क्लियर है? आओ मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। कोई भी ट्रायंगल कब पॉसिबल है, किसी भी ट्रायंगल का बनना पॉसिबल कब है? मान लीजिए एक ट्रायंगल है ए बी सी, एक ट्रायंगल है ए बी सी, क्लियर है? इस ट्रायंगल की भुजाओं की लंबाई कुछ भी हो, जैसे पिछले क्वेश्चन में दो सेंटीमीटर था, चार सेंटीमीटर था, छह सेंटीमीटर था। हर क्वेश्चन में डाटा तो अलग-अलग होगा। मैं दो सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर के जगह पे मैं ये कहता हूं कि मान लेते हैं इसकी लंबाई ए है, इसकी लंबाई बी है, इसकी लंबाई सी है, मतलब कोई वेरिएबल्स ले लेता हूं, ठीक है। ट्रायंगल बनना कब पॉसिबल होगा, मेरी बात को खूब प्यार से समझिएगा। सबसे पहला काम, इस बात को सुनिएगा क्योंकि इसका बहुत बड़ा रोल है। ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा, सबसे पहली बात इस बात की जांच करने के लिए सबसे पहला काम, इनके भुजाओं को असेंडिंग ऑर्डर में सेट करेंगे, मतलब बढ़ते क्रम में। इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। बढ़ते क्रम का मतलब सबसे पहले छोटी वाली भुजा, उसके बाद उससे बड़ी भुजा, उसके बाद उससे बड़ी भुजा। सबसे पहली बात कि इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। क्लियर है? इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। उसके बाद, उसके बाद पहली दो भुजाओं का योग, पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अगर बड़ी है, ध्यान देने की बात है, पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी है तो ट्रायंगल बनना पॉसिबल है, otherwise formation of triangle will not be possible. मेरी बात को समझ पा रहे हैं? अरे भैया हिंदी में भी समझाएंगे, काहे परेशान हो रहे हो? ये गजोधरा बुझा रहा है, ये काम नहीं करने देगा है भाई। ध्यान दीजिएगा, ट्रायंगल का नाम देने से पहले खूब प्यार से समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बार-बार कह रहा हूं। ट्रायंगल कैसा है नहीं है, ट्रायंगल का नाम देने से पहले सबसे पहले ये देखना है कि ट्रायंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा है। क्लियर? ट्रायंगल का बनना पॉसिबल है कि नहीं है, मेरी बातों को ध्यान समझिएगा।
तो ट्रायंगल की भुजाओं को, त्रिभुज के भुजाओं को सबसे पहला काम बढ़ते क्रम में, जिसको हिंदी में चाहिए उसके लिए लिख देता हूं प्यारे, बढ़ते क्रम में सेट करो, बढ़ते क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर में, क्लियर। बढ़ते क्रम में उनके भुजाओं को सेट करेंगे। उसके बाद पहली दो भुजाओं का योग, पहली दो भुजाओं का योग अगर तीसरी भुजा से बड़ी है तो ट्रायंगल बनेगा, नहीं तो ट्रायंगल नहीं बनेगा। इन बातों को खूब प्यार से समझिए। अगर पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी है तो ट्रायंगल बनेगा, otherwise triangle will not be form. Clear है? तो अब अगर आपसे किसी भी ट्रायंगल का नाम पूछा जाए प्यारे, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा। जी Vani Priya ji, very good, good evening भाई, गुड इवनिंग। जहां भी हो, जैसे भी हो, आबाद रहो, खुश रहो। अगर आपसे अब इस दुनिया के किसी भी त्रिभुज के बारे में पूछा जाए कि बताओ प्यारे ये ट्रायंगल भुजा के आधार पे कैसा ट्रायंगल है, अब आप सभी का जवाब आना चाहिए ये वाली त्रिभुज, ये जो येलो कलर में मैंने बना रखा है, उम्मीद करता हूं कि सबको आपकी अपनी इन खूबसूरत खूबसूरत आंखों से दिखता होगा कि साहब ये त्रिभुज जो आपको दिख रहा है ये त्रिभुज किस प्रकार का त्रिभुज है। अभी सिर्फ भुजा के आधार पे आपसे पूछ रहा हूं, भुजा के आधार पे बता दो किस प्रकार का त्रिभुज है, जल्दी से बता दो प्यारे, भुजा के आधार पे किस प्रकार का त्रिभुज है। जी एक बार जल्दी से कमेंट आ जाना चाहिए कि भुजा के आधार पे किस प्रकार का त्रिभुज है। रोली श्रीवास्तव कहां हो बेटा, तुम कहां हो? मैं बस ये, अरे बाप रे बाप भाई मेरे, इस त्रिभुज पता नहीं कौन से दुनिया से हो तुम लोग यार, मतलब सच में स्टूडेंट हो या क्या करते हो समझ नहीं आ रहा भाई। यही तो त्रिभुज है। अगर हकीकत कह रहा हूं, अगर ऑफलाइन में होते ना मेरे सामने, पकड़ के कूट दिया होता अब तक। मैं अपने क्लास की छड़ी दिखाऊं, पता नहीं इस क्लासरूम में नहीं है शायद, दूसरे वाले में है, बट हद करते हो। अरे प्यारे यही तो त्रिभुज है, दो सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर। पिछले क्वेश्चन में, अरे बट समझो यार, सबका आंसर गलत आ रहा है। भाई मेरे, मेरी आवाज क्लियर पहुंच रही होगी, मैं कोशिश कर रहा हूं कि थोड़ा प्यार से बोलूं और आप समझ जाएं। क्लियर है? मतलब अगर आपको मसाला टाइप मास्टर चाहिए ना तो यूट्यूब पे दो लाख से ज्यादा टीचर हैं एसएससी के। क्लियर है? यूट्यूब पे दो लाख से ज्यादा टीचर हैं एसएससी के।
आप ना उन टीचरों को देखो यार, अगर नहीं सीखोगे ना कोई फायदा नहीं है। समझ पा रहे हैं आप? मतलब जैसा मैं एप्लीकेशन पे पढ़ाता हूं ना, प्योर वही क्लास यूट्यूब पे दे रहा हूं पहली बार। अब मेरी बात को सुनो, जब भी किसी ट्रायंगल का नाम तुमसे पूछा जाए ना, जितने भी विद्यार्थी पढ़ रहे हो ना भाई, तीस हो, चालीस हो, पचास हो, इस बात से मुझे फर्क नहीं पड़ता। अगर मेरे इस क्लास से कोई भी एक स्टूडेंट भी अगर सेटिस्फाइड ट्रायंगल आज सीख लेगा ना भाई, मैं अपने आप को समझूंगा कि मेरा जीवन सफल है। क्योंकि साहब मेरा मकसद सिखाना है। अगर आपको मुजरा देखना है तो हजारों टीचर्स घूम रहे हैं, अभी भी लाइव देखो ना, लाखों टीचर्स दिख जाएंगे। सभी को गुड इवनिंग है जितने बच्चे देर से लाइव आ रहे हो। मेरी बात को सुनिए, मैं जैसे ही मैंने आपको, मान लीजिए कि मैंने आपको एक ट्रायंगल दिया और मैं इस ट्रायंगल का नाम पूछ रहा हूं आपसे, और हकीकत बता रहा हूं, अगर आज के क्लास से कुछ सीख कर जाना यहां से तो अपने दोस्तों को भी बताना, अपने दोस्तों में शेयर भी करना, क्योंकि मैं बार-बार आते ही ये नहीं कहता कभी कि लाइक करो शेयर करो, कभी मेरे मुंह से सुना नहीं होगा आपने। बस इतना पूछता हूं कि भाई आवाज वगैरह प्रॉपर आ रही है तो फिर कहानी को आगे बढ़ा देते हैं। लेकिन इतना जरूर कह रहा हूं, जब चीजों को सिखा रहा होता हूं ना उस वक्त अगर आपको सीखने को कुछ मिलेगा तो जरूर अपने दोस्तों में ये बातें समझाना। अब मेरी बात को सुनिए, जैसे ही मैंने आपको एक ट्रायंगल दिया, मैं पूछा किस टाइप का ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल का नाम क्या दूं, भुजा के आधार पे क्या दूं। बेटा एडवांस मैथ आप जैसे बच्चों को कठिन इसलिए लग रहा है क्योंकि अरे यार जो समझाने वाला है वो आपकी बीमारी को नहीं समझ पाता है, और मैं अगर उस चीज को समझाना चाह रहा हूं तो भाई मेरे प्यार से समझने की कोशिश करो। अरे हाँ भैया डिंपल कुशवाहा सारे चैप्टर समझाऊंगा, मेरी बात को ध्यान समझिएगा। किसी भी ट्रायंगल के बारे में पूछा जा रहा है कि भुजा के आधार पे किस टाइप का ट्रायंगल है, भुजा के आधार पे किस टाइप का ट्रायंगल है, तो भाई मेरे ट्रायंगल के नाम बोलने से पहले, ट्रायंगल के नाम बोलने से पहले पहले ये देखो कि ये ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा, ट्रायंगल का बनना पॉसिबल है या नहीं, बनेगा या नहीं, ट्रायंगल का बनना पॉसिबल है या नहीं, ये देखना पड़ेगा। तो ये कैसे पता चलता है? तो ये इस बात से पता चलता है कि सबसे पहला काम, सबसे पहला काम कि त्रिभुज के भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। सबसे पहला काम कि त्रिभुज के भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। सबसे पहला काम कि त्रिभुज के भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। उसके बाद सबसे पहला काम त्रिभुज के भुजाओं को बढ़ते क्रम में, सबसे बढ़ते क्रम का मतलब होता है बेटा, ये प्यारे ध्यान से सुनो, बढ़ते क्रम का मतलब क्या होता है पता है? सबसे पहले सबसे छोटका है भाई, मतलब दो सेंटीमीटर, उकरे बाद उससे जो बड़ी वाली भुजा है मतलब चार सेंटीमीटर, ओके बाद छह सेंटीमीटर।
क्लियर? इतनी सी बात समझ में आई। उसके बाद है भाई, उसके बाद मैंने बोला कि यदि पहली दो भुजाओं का योग, पहली दो भुजाओं का योग, पहली दो भुजाओं का योग दो प्लस में चार, दो प्लस में चार, माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, यहां पे मुझे सात रखना था, है भाई, गलती से छह लिख दिया। क्लियर है? गलती से छह लिख दिया था। पहली दो भुजाओं का योग, पहली दो भुजाओं का योग अगर तीसरी भुजा से बड़ी हो, तीसरी भुजा से बड़ी हो तो ट्रायंगल बनेगा, नहीं तो ट्रायंगल नहीं बनेगा। आप मुझे बताइए कि पहली दो भुजाओं का योग इस तीसरी भुजा से बड़ी है क्या? कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, क्योंकि आप मेरे सामने मेरे क्लासरूम में नहीं बैठे हैं प्यारे, आप घर बैठे हुए हो भाई मेरे, तो मुझे आपके कमेंट के माध्यम से ही पता चलेगा कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। प्यारे, आपदा ही अवसर की जननी है। कोविड ने हमें बहुत बड़ा सौगात दिया, खैर हमारे बहुत से अपनों को छीना तो है, लेकिन बहुत बड़ा सौगात दिया। आज इसी टेक्नोलॉजी के माध्यम से एक से एक टीचर इंडिया में ऐसे हैं जो कभी बच्चे सपना देखते थे कि हम कोटा जाएं पढ़ने, पटना जाएं, दिल्ली जाएं, पहुंच नहीं पाते थे। लेकिन बहुत से, कई सारे टीचर ऐसे हैं भाई, हम तो उनके सामने, मैं, मैं अपनी बता रहा हूं, उनके सामने कुछ नहीं है। भाई, टीचर्स फ्री ऑफ कॉस्ट पूरी, पूरे सिलेबस पढ़ा रखे हैं जी। वेरी गुड डिम्पल कुशवाहा, चलिए वेरी गुड, थैंक यू, सबका कमेंट आ गया, शाबाश। बस इसी प्यार से, इतने ही प्रेम से अगर पढ़ते रहे ना गुरु, लाजवाब गर्दा उड़ा दोगे। और chsl में मैं गारंटी देता हूं, ओपन चैलेंज इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म से कह रहा हूं प्यारे, chsl का जिस दिन पेपर आए उस दिन मेरे द्वारा प्रोवाइड किया गया math के क्वेश्चन की शीट एक तरफ रख लेना और एक तरफ chsl के क्वेश्चन पेपर को रख लेना। मैं कहता हूं 95% क्वेश्चन अगर तुम्हारे शीट का ना हुआ ना, रिकॉर्ड कर लो इस बात को, 95% क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट अगर तुम्हारे क्वेश्चन शीट से मेरे द्वारा प्रोवाइड किए गए क्वेश्चन शीट से नहीं हुआ तो भैया मारकर छोड़ देंगे। क्लियर? चलिए, बहुत अच्छी बात, बहुत से बच्चे बड़े प्यार से पढ़ रहे हैं। प्यारे एक बात बताओ, मैंने यही बताया कि कभी भी किसी भी ट्रायंगल का नाम कोई भी व्यक्ति पूछे, ऐसी गलती मत करना। आप में से सामान्यतः अधिकांश बच्चे देखते ही कह रहे हैं कि अरे भैया तीनों भुजाएं आपस में बराबर नहीं हैं तो कैसा होगा, जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं आपस में बराबर नहीं है विषमबाहु त्रिभुज।
मतलब क्लास में बगल में कोई खूबसूरत सी लड़की बैठ गई, अरे अब यही सेट होगी और इसी से दो चार को बाल बच्चा पैदा करेंगे, एकदम एक दूसरा गांव बसा देंगे। अरे प्यारे पहले सेट तो कर लो, गलत कह रहा हूं? पहले भाई जुगाड़ तो बिठा लो। ट्रायंगल का नाम बोलने से पहले, ट्रायंगल का नाम देने से पहले ये देखो कि ट्रायंगल का बनना पॉसिबल है कि नहीं है। मारे कान के नीचे जो भी बुद्धि खा गए हो का भाई, हाथ जोड़ के कह रहे हैं ये उल्टा सीधा मत पढ़ो भाई। बट अभी भी नाम लिख रहा है बदमाश कहीं के। जी अविनाश राजभर जी गुड इवनिंग मेरे भाई, गुड इवनिंग। तो ट्रायंगल का नाम बोलने से पहले ये देखना है कि ट्रायंगल की जो भुजाएं दी गई है वो ट्रायंगल का बनना पॉसिबल है कि नहीं है। मेरी बात सुन पा रहे हो ना? आगे से किसी का उल्टा कमेंट आया तो भाई मैं टीवी में घुस के मारूंगा मत, ये बहुत गुस्सा दिला रहे हो यार तुम। फैट यार, कंजड़ हो गए हो। बट ट्रायंगल का नाम बोलने से पहले यह देखना है कि ट्रायंगल का बनना पॉसिबल है कि नहीं है। कैसे पकड़ेंगे कि ट्रायंगल का बनना पॉसिबल है कि नहीं है? खूब प्यार से समझिए। सबसे पहला काम, ये तुम लोगों के चक्कर में बढ़िया वाला स्टूडेंट सब भाग जाता है, बोर हो जाता है कि सर जी एक ही बात कितने प्यार से बार बार समझा रहे हो। सबसे पहला काम, इनके भुजाओं को असेंडिंग ऑर्डर में सेट करेंगे, बढ़ते क्रम में। उसके बाद अगर पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी है, बड़ी होनी चाहिए, बराबर भी नहीं, बड़ी होनी चाहिए। पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी होनी चाहिए, तभी जाके ट्रायंगल बनेगा, नहीं तो ट्रायंगल नहीं बनेगा। क्लियर है? लिख लो भाई, शब्दों में लिख लो जिसको लिखना है। सबसे पहला काम, त्रिभुज के भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। उसके बाद अगर पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी होगी तो ट्रायंगल बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। उम्मीद करता हूं कि इतनी सी बात समझ में आई होगी। और इसी के साथ मेरे अगले एक सवाल का जवाब आप लोग देंगे। अगले एक सवाल का सभी बच्चे जवाब देना, और जितने बच्चों का सही हो, जहां भी रहना आबाद रहना। लो मेरे प्यारे, एक ट्रायंगल है ए बी सी, एक ट्रायंगल का नाम है ए बी सी, इनकी भुजाएं हैं 14 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर।
बारह सेंटीमीटर। रुक जाओ, ये तो एकदम क्लियर हो गया। चार सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर। जरा इस त्रिभुज का नाम बता दो प्यारे, और सबका कमेंट आना चाहिए। इस त्रिभुज का नाम बताओ। ये जो त्रिभुज मैंने बनाया, खूब प्यार से समझो, तुम लोग कंजर जैसे करते हो, गलत गलत जवाब देते हो, गलत जवाब मत देना, ना आए इंतजार में रहना कि सर जी समझ नहीं आया फिर से समझा दो। ये जो ये, ये जो स्क्वायर के अंदर जो त्रिभुज दिख रहा है, ये वाला ट्रायंगल, इसका जवाब दो, किस टाइप का ट्रायंगल है? अरे एबीसी काहे कर रहा है बकलेल? शाबाश मेरे हीरो जियो। एक बच्चा है राजा साहू नाम से, बेटा तुम जहाँ से भी हो, जहाँ भी हो, आबाद रहो, जिंदाबाद रहो, बिल्कुल सही आंसर। पहला बच्चा है जो पहली नजर में सही आंसर दिया है, वेरी गुड। त्रिभुज संभव नहीं है, बच्चा कहता है त्रिभुज संभव नहीं है। अरे मेरे प्यारे, जितने बच्चों का जवाब उल्टे सीधे दे रहे हो, कम से कम ये सोचो तो सही। बार बार सिखा रहा हूँ कि त्रिभुज का नाम देने से पहले है भगवान, कितना बकलोल लड़का सब है हमें। शाबाश। डिम्पल कुशवाहा कहती हैं सर ट्रायंगल नहीं बनेगा, वेरी गुड, शाबाश मेरे शेर, जियो, जीते रहो जहाँ भी रहो आबाद। अरे प्यारे, मैंने ये समझाया कि इस ट्रायंगल का नाम देने से पहले गधावा सब ध्यान दो, किसी भी ट्रायंगल का नाम देने से पहले देखेंगे कि वो ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा, बनेगा या नहीं बनेगा इस बात की परख कैसे होती है, तो उनके भुजाओं को ना, उनके भुजाओं को प्यारे ध्यान से समझो भैया, उनके भुजाओं को असेंडिंग ऑर्डर में सेट करेंगे, मतलब कि बढ़ते क्रम में। बढ़ते क्रम का मतलब सबसे पहले छोटी वाली भुजा। अब कुछ गधा ऐसा होगा बदमाश टाइप के विद्यार्थी जो ध्यान से नहीं सुन रहा होगा, रे बुढ़वा की देखो अब कहेगा कि ई वाला दो में से ई वाला दो में से कौन बड़ कौन छोट है, इस दोनों दो में से कौन सा दो बड़ा है कौन सा छोटा है, है भाई टू सेंटीमीटर फोर सेंटीमीटर। पहली, सबसे पहला काम कि इन भुजाओं को असेंडिंग ऑर्डर में सेट करेंगे। उसके बाद अगर पहली दो भुजाओं का योग, पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी होनी ही चाहिए, सिर्फ बड़ी होनी चाहिए, बराबर पे भी काम नहीं चलेगा, बड़ी होनी चाहिए अगर पहली दो भुजाओं का योग। लेकिन ये कब? सबसे पहला काम फिर से सुन लो, क्योंकि आगे बहुत कॉम्प्लेक्स चीज आने वाली है और जिस बच्चे के पास इस बात की समझ होगी गदर मचा के रख दोगे। सबसे पहला काम त्रिभुज के नाम बोलने से पहले यह देखना जरूरी है कि त्रिभुज बनेगा कि नहीं बनेगा।
और पूरे यूट्यूब पे उठा के देख लेना, इतने प्यार से अगर किसी ने पढ़ाया हो तो नाम बदल देना साहब, किसी के पास इतना टाइम ही नहीं है। सबसे पहला काम, इनकी भुजाओं को असेंडिंग ऑर्डर में सेट करेंगे और उसके बाद यदि पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी होगी तो ट्रायंगल बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। ट्रायंगल नहीं बन रहा है तो कुछ भी नाम नहीं होगा। अरे ब्याह नहीं हुआ तो लड़का कहां से होगा, ट्रायंगल नहीं बन रहा है, ठीक है। अब मेरी बात को खूब प्यार से समझिए। <clears throat> अगर मैं ये कहता हूं, अगर मैं ये कहता हूं चार सेंटीमीटर, अब बताइए कि कैसी, कैसा है त्रिभुज, ये त्रिभुज कैसा है बताइए जरा, बताओ भाई। अब त्रिभुज बनना संभव है कि नहीं, जल्दी से बताइए। कहानी समझ में आ रही है? कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको बहुत शानदार तरीके से समझ में आ रहा है? दीपक पंडित क्या कह रहे हो बेटा, इम्पॉसिबल कहां से हो जाएगा, तुमको इम्पॉसिबल बना देंगे। डिम्पल कुशवाहा कह रही हैं कि सर जी त्रिभुज नहीं बनेगा। शाबाश, बहुत प्यारी बच्ची है। सुनीता गर्ग कहती हैं संभव है सर, वेरी गुड। राजा साहू शाबाश, तुम लोग एकदम मेरे टॉपर स्टूडेंट हो यार। अब मेरी बात को ध्यान सुनो बेटा, जैसे ही मैंने आपसे पूछा, इस त्रिभुज के बारे में पूछा, खूब प्यार से समझना, जिन बच्चों से गलती हो रही है ना बेटा प्यार से समझना, वेरी गुड। जिन बच्चों से गलती हो रही है खूब प्यार से समझना। जैसे ही मैंने आपसे इस ट्रायंगल के बारे में पूछा कि इस, इस ट्रायंगल का क्या नाम दूं, इस रिश्ते को क्या नाम दूं, प्यारे सबसे पहला काम ये देखना है कि ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा। ट्रायंगल बनने की संभावना, मतलब ट्रायंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा है, इस बात की परख, इस बात की जांच कैसे होगी? तो मैंने ये सिखाया कि सबसे पहला काम करना कि इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिख लेना। बढ़ते क्रम का मतलब सबसे पहले सबसे छोटी वाली भुजा, उसके बाद उससे बड़ी भुजा। अगर दोनों बराबर है तो लिख दो भाई। अब ये मत जांचने लग जाना कि इस दोनों चार में से कौन सा चार बड़ा है कौन सा चार छोटा है। भैया दोनों चारे है, ठीक है।
मैंने बताया कि सबसे पहला काम इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिखना है, उसके बाद पहली दो भुजाओं का योग। प्यारे अपने शब्दों में अगर आप भूलने की आदत हो ना तो अपनी कॉपी में, अपने नोटबुक में, अपने शब्द में, जिस शब्द में तुम्हें याद रहता हो लिख लो। पहली दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी है। पहली दो भुजाओं का योग अगर तीसरी भुजा से बड़ी है तो त्रिभुज बनेगा। यहां पे बड़ी है भाई, यहां त्रिभुज बन रहा है। अब त्रिभुज बन रहा है तो अब बताओ कि कैसा त्रिभुज है। त्रिभुज बन रहा है, त्रिभुज बन रहा है तो कैसा है? तो दो भुजाएं आपस में बराबर हैं, मतलब समद्विबाहु। सुन लीजिए, त्रिभुज बनेगा, सबसे पहला काम नाम देने से पहले आपको ये चेक करना है कि त्रिभुज बनेगा कि नहीं बनेगा। बनेगा तो ये देखना है कि भाई कैसा त्रिभुज है। अगर कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं हो तो विषमबाहु त्रिभुज। अब कहानी को आगे बढ़ा दूंगा। हाँ भाई, कोई दो भुजाएं आपस में बराबर हो तो समद्विबाहु त्रिभुज, और तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो तो समबाहु त्रिभुज। भैया अब तक हजारों विद्यार्थियों को पढ़ा रखा हूं, किसी एक भी विद्यार्थी की ये शिकायत नहीं थी कि सर जी आपका बोली लटपटाता है, हमको नहीं बुझाता है। बहुत फ्रेश बोलता हूं मैं, है ना भाई। तो आप ना अगर कमजोर विद्यार्थी, अगर आपको लगता है कि हमें ज्यादा मेहनत की आवश्यकता है, तो मेरी आवाज ना बहुत फ्रेश तरीके से आपके पास पहुंच रही होगी। कॉपी में नोट डाउन कर लो, है भाई, मतलब कि लिख लो, जिस त्रिभुज की कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं होगी उसको विषमबाहु कहेंगे, जिसकी कोई भी दो भुजाएं आपस में बराबर होगी उसको समद्विबाहु कहेंगे, जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर होगी उसको समबाहु त्रिभुज कहेंगे। लेकिन नाम देने से पहले लिख लीजिएगा, फ्रेश सुनाई दे रहा होगा, न-, नाम देने से पहले ये देखना है कि त्रिभुज बन रहा है कि नहीं बन रहा है। उम्मीद करता हूं प्यारे ये बात समझ में आई होगी। अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं, क्लियर? चलिए प्यारे एक बात बताओ, तुम सभी ये बात तो समझ गए कि भुजा के आधार पे त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं और कैसे पहचानूंगा कि भुजा के आधार पे कैसे त्रिभुज है। अब कोण के आधार पे, किसके आधार पे? कोण के आधार पे। मैं आपको एक बात बताऊं, खूब प्यार से समझिएगा, अब चीजें थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होगा। कोण के आधार पे मानता हूं कि आपने पहले कहीं ना कहीं पढ़ा होगा और बहुत अच्छा पढ़ा होगा, गुरुदेव जो भी पढ़ाए होंगे, पहले वाले सर जी भी अच्छा पढ़ाए होंगे, हर टीचर मेहनत अच्छा करते हैं, लेकिन मुझे अपने आप पे भरोसा है शायद मैं दुनिया से बेहतर आपको सिखा पाऊंगा। मतलब इस क्लास को लेने के बाद बस आंख बंद करके कभी पांच मिनट रिवीजन मार लीजिएगा, इससे ज्यादा आपको आवश्यकता नहीं। बस जितने क्वेश्चन मैं यहां से प्रोवाइड कर दूं क्लास के बाद, उसको जरूर रगड़ दीजिएगा, इससे ज्यादा आवश्यकता नहीं है। बाकी आप दूसरे सब्जेक्ट पे मेहनत कीजिए। थोड़ा सा अब कंसंट्रेशन बनाए रखना। एक्यूट एंगल ट्रायंगल अर्थात कि न्यून कोण त्रिभुज, जितने मेरे हिंदी माध्यम वाले भाई बंधु हैं, हैं भाई, न्यून कोण त्रिभुज किसे कहेंगे? सामान्यतः आपको पता होगी बात, खूब प्यार से समझना, मैं कह रहा हूं बार बार भैया पच्चीस छब्बीस हजार की माइक है, कोई अचर पचर आवाज आप तक नहीं जा रही है मेरे सिवाय, तो बहुत प्यार से सुनने की कोशिश करना, ठीक ना, अगर सीखना चाहते हो, अगर आपको लगता है कि ये चीजें मुझे आनी चाहिए तो। एक्यूट एंगल ट्रायंगल मतलब कि न्यून कोण त्रिभुज, तो भैया त्रिभुज तो कोई भी त्रिभुज यही वाला त्रिभुज होगा, कोई भी त्रिभुज, त्रिभुजवा तो ये ना होगा जी। अच्छा सुनिएगा, बच्चा बहुत गलती करता है, ये छोटी छोटी बातें पता नहीं होती है, है भाई, ये छोटी छोटी बातें पता नहीं होती और चीजें आगे कठिन कठिन सवाल पढ़ने लग जाते हैं। कठिन का सवाल भी बाउंस मारता है और ये छोटका बात सब पता नहीं रहता है, ठीक ना। यार एक बात बताओ, न्यून कोण त्रिभुज कोई भी ऐसा त्रिभुज, खूब ध्यान से समझना, कोई भी ऐसा त्रिभुज, अब जैसे ही न्यून कोण देखा ना बच्चा, बच्चा जैसे ही न्यून कोण देखता है तो उसके कहने का मतलब है कि साहब इसके सभी कोण न्यून कोण होंगे, इसके सभी कोण न्यून कोण होंगे। क्या इसके सभी कोण न्यून कोण होंगे, इसीलिए इसको न्यून कोण कहते हैं। शायद अब ध्यान दो, आपको जब लाइंस एंड एंगल्स पढ़ा रहा था तो कोण के बारे में खूब समझाया था, मैंने बोला था कि इन छोटी-छोटी बातों के जो इन छोटी-छोटी बातों का यूज होगा जब आगे हम कठिन लेवल के क्वेश्चन कर रहे होंगे तो, है ना। न्यून कोण का मतलब मैं ये समझाया था कि 90 डिग्री से कम, मतलब 89 डिग्री तक के जितने भी एंगल होंगे वे सभी न्यून कोण होंगे। तो भैया 90 डिग्री से कम कोई भी एंगल लेना है, 90 डिग्री से कम कोई भी एंगल लेना है, है भाई, 90 डिग्री से कम कोई भी एंगल लेना है तो मैं अब ये तीनों कोण न्यून कोण हैं, क्लियर ना, खूब प्यार से समझिएगा। हाँ, कमेंट सेक्शन में जब हम कहेंगे तब लिखिएगा, अभी प्यार से समझिए, बहुत प्यारी बात है, मतलब यहां जानना जरूरी है, यहां पे आपका कंसंट्रेशन होना चाहिए क्लास में। देखो प्यारे, मेरा सक्सेस बस यही है, मैं अपने आप को बहुत सफल मानता हूं कि भैया ऑनलाइन में भी जो बच्चे मेरे से पढ़ते हैं, चाहे वो एप्लीकेशन पे हो, यूट्यूब पे हो, उनका ये कहना है कि सर मुझे थोड़ा सा भी फर्क नहीं लगता कि मैं ऑफलाइन क्लास में नहीं बैठा हूं। मतलब उनको लगता है कि हाँ निखिल सर के क्लास में ऐसा लगता है कि ऑफलाइन क्लास में ही हूं सर, बिल्कुल मेरे सामने। शायद आप भी ऐसा महसूस कर रहे होंगे, है ना। तो जितने भी बच्चे महसूस कर रहे हैं एक बार सबका थम्सअप आ जाना चाहिए। क्लियर है? थम्सअप करो सब, तब तक मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। आ जाओ सब, अंगूठा के निशान दिखाओ जल्दी से।
है ना। अब मर्जी होते एक बार जो लोग, जो बच्चे लाइक नहीं किए वो कर दिया करो यार। मान लेते हैं कि अगर मैं नहीं कहता हूं लाइक शेयर के लिए तो क्या तुम करोगे नहीं? प्लीज कर दिया करो। पता है तुम एक शेयर करोगे ना तो हर चार गो दोस्त जानेगा, और फिर वो तो हर चार गो दोस्त चार गो के भेजेगा, सोलह गो लोग जानेगा, समझ रहे हो? तो फिर ऐसे ही बढ़ता चला जाएगा कारवां, है ना। अरे वाह, बहुत बहुत धन्यवाद, शाबाश, लव यू टू ऑल। अरे वाह, दिल जीत लिए यार तुम लोग। आओ प्यारे, मेरी बात को सुनिएगा। जैसे ही एक्यूट एंगल ट्रायंगल के बारे में तुमसे कहा जाता है, मतलब न्यून कोण त्रिभुज के बारे में, तो तुम्हारे मन में ख्याल आएगा कि सर जी एक ऐसा त्रिभुज होता होगा, खूब प्यार से समझिएगा, एक ऐसा त्रिभुज होता होगा जिसके सभी कोण न्यून कोण होंगे, जिसके सभी कोण न्यून कोण होंगे। तो न्यून कोण में से तो भैया एक से लेकर नब्बे डिग्री तक के एंगल, तो हो सकता है कोई बच्चा है ना एक एंगल नवासी डिग्री रख दे, एक पिछहत्तर डिग्री, एक पिचासी डिग्री, हो सकता है ना जी, एक नवासी रख दे, एक पिछहत्तर रख दे, एक पिचासी रख दे, लेकिन नहीं। अब कहने को तो ये सारे कोण न्यून कोण हैं, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, न्यून कोण त्रिभुज लिख लीजिएगा, मैं लिख, लिख देता हूं, है ना, और थोड़ी सी हिंदी में हाथ तंग है तो कहीं मात्रा वगैरह में गलती हो ना प्यारे, तो उसको आप अपने स्तर पे सुधार लीजिएगा, ठीक है। चलिए, वेरी गुड। पता है प्यारे, एक्यूट एंगल ट्रायंगल में, मतलब न्यून कोण त्रिभुज में, ध्यान देना, न्यून कोण त्रिभुज में पहले ही माफी मांग रहा हूं, मात्रा में कहीं भी गलती दिखाई दे आप अपने आप सुधार लेना, ठीक है। न्यून कोण त्रिभुज में है भाई, प्रत्येक कोण, खूब प्यार से समझिएगा, क्योंकि एक बार फाउंडेशन जबरदस्त हो गया ना, बेसिक शानदार हो गया, तो कठिन से कठिन सवाल भी करा दूं आप मार नहीं खाने वाले हैं। क्लियर? न्यून कोण त्रिभुज में प्रत्येक कोण, प्रत्येक कोण न्यून कोण होना चाहिए। खूब प्यार से समझना, प्रत्येक कोण न्यून कोण होना चाहिए, होना चाहिए, लेकिन क्या, लेकिन, लेकिन सभी कोणों का योग, <coughs> लेकिन सभी कोणों का योग, सभी कोणों का योग 180 डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए। सभी कोणों का योग कुल मिला के 180 डिग्री होना चाहिए। जो मेरे इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट हैं प्यारे, तुम भी लिख लो, Each angle, each angle of an acute angle triangle is acute angle. Each angle of an acute angle triangle is acute angle, but sum of the angles, but sum of the angles should must be equal to 180 degree. ना तो 180 से कम ना 180 से ज्यादा। Each angle of an equilateral triangle, uh, sorry, each angle of an acute angle triangle is acute angle, but sum of the angles should must be equal to 180 degree. Clear है प्यारे, ये बात समझ में आ गई? Very good. चलिए भैया, मैं बिहार से हूं। एक बच्चा पूछ रहा है सर जी आप कहां से हो? जन्मभूमि बिहार है गुरु, और कर्मभूमि मुखर्जी नगर दिल्ली है। बस यहीं से अभी आपके साथ जुड़ा हूं और मुझे उम्मीद है यूपी बिहार के बहुत से बच्चे इस क्लास में मेरे साथ फिलहाल लाइव हैं। ये मेरा सौभाग्य है कि आप सभी से जुड़ने का मौका मिल रहा है। जी दीपक पंडित जी, मेरी क्लास रेगुलर होती है। क्लियर है प्यारे, मेरी बात समझ गए? न्यूनकोण त्रिभुज में न्यूनकोण त्रिभुज अर्थात कि एक्यूट एंगल ट्रायंगल के सभी कोण, एक्यूट एंगल ट्रायंगल के सभी कोण न्यून कोण तो होंगे। एक्यूट एंगल ट्रायंगल के सभी कोण न्यून कोण होंगे, लेकिन सभी कोणों का योग sum of the angle should must be equal to 180 degree, it is mandatory. उम्मीद है कि ये बात समझ में आ गई होगी। क्लियर है? अच्छा, साइड वाला दिखाई नहीं दे रहा हो ना, कैमरे का एंगल थोड़ा सा वो दिक्कत कर गया होगा, माफी चाहता हूं। मैं कितनी बार बोल दिया, इसको लिख लीजिए और बाकी मैं कल सही करवा दूंगा, ठीक है? क्षमा चाहते हैं आज। अब आओ ना राइट एंगल समझाता हूं प्यारे, अब आ जाओ, राइट एंगल ट्रायंगल समझाऊं आपको। अभी रुकिएगा, बहुत मजा आएगा अभी। पता है क्या, इतना सिखाने के बावजूद और आप में से जिसको भी लगता है ना कि यार सर जी ये तो बातें छठी सातवीं क्लास में पढ़ी थी, बेटा 10 मिनट का टाइम दे रहा हूं, सारी बातें रिवीजन कर ले, फिर से गलती होगी, फिर से गलती होगी और तब कहोगे अरे सर जी ये तो आज तक यूट्यूब पे भी किसी टीचर ने हमें समझाया नहीं, सब एवी एवी कठिन कठिन सवाल करा के भौकाली मचा के डरा देते हैं, लेकिन ये, ये मटेरियल किसी ने नहीं दिया। भैया पता नहीं बच्चों को ना हकीकत बताएं तो कुछ छपरिया मास्टर लोग, मतलब कुछ लोग एकदम मसाला दे दे के। कुछ तो अच्छे टीचर लोग भी, छोड़ो किसी के बारे में क्या बोले। और राइट एंगल ट्रायंगल समझाता हूं प्यारे, एक बात बताओ, राइट एंगल ट्रायंगल तो बहुत आसान सी बात है। इस दुनिया में एक भी विद्यार्थी ऐसा नहीं होगा कोई जो राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में नहीं जानता होगा। अब राइट एंगल ट्रायंगल तो ड्रॉ तो सब कर लेता है, है ना भाई। अब इस बात का कुछ जो देखो, मैं इतना मान के चलता हूं, जब भी मैं चैप्टर शुरू करता हूं ना, तो बेसिक चीज मैं इतना लेवल समझा के रखता हूं कि जो बच्चा पहली बार मेरी क्लास देख रहा होगा ना, उसको भी हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, जिस जिसको सारी चीजें जो भूल चुका होगा। क्लियर ना? अब राइट एंगल ट्रायंगल का ये मतलब कतई नहीं है कि उसके सारे एंगल राइट एंगल होंगे। जो मान लीजिए जो बच्चा बिल्कुल नया है, तो राइट एंगल ट्रायंगल का ये मतलब कतई मत निकालना कि उसके सारे एंगल राइट एंगल होंगे। नहीं प्यारे, पता है राइट एंगल ट्रायंगल का ना एक एंगल 90 डिग्री का, एक एंगल 90 डिग्री का, बाकी के दो एंगल ना, बाकी के दो एंगल न्यून कोण, बाकी के दो एंगल न्यून कोण। एक कोण राइट एंगल मतलब कि 90 डिग्री का, बाकी के दो कोण न्यून कोण, है ना भाई, ये दोनों आपस में न्यून कोण। राइट एंगल ट्रायंगल में समकोण त्रिभुज में एक एंगल 90 डिग्री का, बाकी के दो कोण <clears throat> कैसे न्यून कोण, but sum of the angle should must be equal to 180 degree, है ना भाई। लेकिन सभी कोणों का योग 180 डिग्री ही होना चाहिए, ना तो 180 डिग्री से कम ना ही 180 डिग्री से ज्यादा। आप अपनी अपनी भाषा में अपने शब्दों अनुसार लिख लीजिएगा। ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल का क्या मतलब है? ऑब्ट्यूस मतलब कि अधिक कोण त्रिभुज का क्या मतलब है प्यारे, इसको मैं यहां लिख देता हूं ताकि आपको दिख जाए। अधिक कोण त्रिभुज का क्या मतलब है, है भाई? अधिक कोण त्रिभुज का क्या मतलब है कि आपको लगेगा कि सर जी अधिक कोण त्रिभुज कह रहा है, अधिक कोण त्रिभुज कह रहा है, इस बात का ये मतलब तो नहीं होगा कि सारे कोण अधिक कोण होंगे, सारे कोण अधिक नहीं प्यारे, एक कोण अधिक कोण। देखो ना, अधिक कोण मैंने समझाया था ना कि 90 डिग्री से बड़ा होगा। लाइंस और एंगल्स वाली क्लास नहीं देखे हो ना आसान चीज समझ के, तो प्यारे देख लेना अगर आप बिल्कुल नए स्टूडेंट हैं तो। अगर आप बिल्कुल फ्रेशर विद्यार्थी हो ना तो लाइंस एंड एंगल्स के दो लेक्चर हैं प्यारे। पहला लेक्चर एकदम कॉन्सेप्ट बहुत आराम आराम से समझाया, दूसरा लेक्चर उस पे बेस्ड क्वेश्चन आंसर्स करवाए हैं, ssc cgl में आए हुए क्वेश्चन।
है ना। <clears throat> तो देख लीजिएगा, तो अधिक कोण त्रिभुज के मतलब ये होता है एक कोण तो अधिक कोण, मतलब कि 90 डिग्री से बड़ा, एक तो अधिक कोण, क्लियर है ना, एक अधिक कोण, बाकी के दो कोण जो होंगे, बाकी के दो कोण जो होंगे ये न्यून कोण होंगे, बाकी के दो कोण न्यून कोण होंगे। क्लियर है प्यारे? अब न्यून कोण में कुछ भी होंगे, लेकिन, लेकिन sum of the angle should must be equal to 180 degree, मतलब कि इनके कोणों का योग। शब्दों को खूब प्यार से समझिएगा, गलती होगी आगे। अगर क्लास मेरी देख रहे हो, अब मोबाइलिया में तोरे मेहरिया के मैसेज आते जा रहा है, बाबू सोना का ध्यान ओकरे ऊपर है, तो नहीं, शब्दों को प्यारे ध्यान से समझना, क्योंकि ये कोई हम डायग्राम नहीं बनाए हैं भैया, हम दोनों <laughs> एंगल को यहाँ इंडिकेट कर रहे हैं कि न्यून कोण होगा। पता चले तुम डायग्राम समझ लो इसको, भाई कहीं डायग्राम समझ लोगे तो दिक्कत हो जाएगा भैया, हमें इसको हटाने दो किसी तरह से, है ना भाई। <clears throat> मतलब ये वाला भी एंगल और ये वाला भी एंगल न्यून कोण कहलाएगा। भाई सभी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, है ना। न्यून कोण मतलब एक बच्ची थी, ऑफलाइन, ऑफलाइन क्लास की मैं कहानी बताऊं भैया, बिहार में सीतामढ़ी मेरा होम डिस्ट्रिक्ट है। कौन पूछ रहा है? रविकांत प्रसाद जी, बिहार में बेटा मेरा सीतामढ़ी होम डिस्ट्रिक्ट है, है ना भाई। एक ऑफलाइन क्लास की एक घटना बताऊं, मतलब एक बच्ची थी, मैं क्लास में जैसे अभी आपको लिखवाया ना, ऐसा ही कुछ लिखवाया था, वो अपनी मर्जी से कुछ भी नोट डाउन कर लेती है और रात को मैसेज करती कि सर जी ये सवाल समझ में नहीं आया, सर आप बहुत गंदे पढ़ाते हो। मैं बोला, मुझे इतनी हंसी आई, मैं बोला बेटा जितना लिखवाता हूँ कम से कम वो तो लिखो। मैं लिखवाया कुछ और था और लिख कुछ और रही है, मतलब मुझे ऐसा लगता है उस दिन गांजा वांजा फूक के आई थी। तो इसीलिए मुझे अभी ध्यान आया कि कहीं कोई बच्चा इसको डायग्राम समझ के कांड न कर दे। और उस दिन भी एडवांस ही पढ़ा रहा था, लेकिन मेंसुरेशन पढ़ा रहा था, और आपको पता है कि मेंसुरेशन में भी डायग्राम वगैरह खूब शानदार बनते हैं, मतलब अच्छे लेवल के बनते हैं, अगर पढ़ना चाहो तो शानदार बनते हैं, है ना। उम्मीद करता हूं प्यारे इतनी सी बात समझ में आई होगी। अब कहानी शुरू होती है ट्विस्ट वाली। प्यारे एक बात बताओ, अब मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, कमेंट सेक्शन रोक दीजिएगा, क्योंकि आज आपका कमेंट मैं सामने पढ़ रहा हूं और सामने वाली टीवी खराब हो गई है इसलिए, है ना। तो अब मेरी बात को थोड़ा कंसंट्रेशन से समझिएगा। <clears throat> डिम्पल कुशवाहा जी बेटा डाउट तो खैर एक भी पैदा होगा नहीं, आपके प्यार आशीर्वाद से पिछले छह वर्षों का सात वर्षों का अनुभव इतना है कि क्लास में अगर आप कंसंट्रेशन बना के बैठेंगे ना बाबू तो कोई डाउट नहीं होगा बेटा। अगर डाउट इन केस होता भी है तो उसका हम सॉल्यूशन निकालेंगे, अपना कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह आपको प्रोवाइड करवाएंगे, जिसपे कि आप फ्राइडे नाइट को अपने सारे डाउट भेज दीजिएगा शुक्रवार के रात को। शनिवार और इतवार दो दिन हम डाउट सेशन रखते हैं, क्योंकि शनिवार और इतवार यहाँ ऑफलाइन बैच की छुट्टी होती है, तो दिन भर बैठ के मैं बच्चों का डाउट ही सॉल्व करता रहता हूँ। जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं वो डाउट पूछने आते हैं और आप लोगों का भी डाउट भेजता रहूंगा, ठीक है। अब आइएगा, मेरी बात सुनिएगा, <clears throat> यहां पे खूब ध्यान से समझिएगा, कमेंट सेक्शन रोक दीजिए आप, अगर कुछ लिखना चाह रहे हैं तो रुक जाइएगा। प्यारे अगर मैं पीछे बात करूं, अच्छा मिटा दिया था क्या, चलिए ठीक है, रुक जाइए। यहां पे मैंने आपको ट्रायंगल के बारे में समझाया, ठीक ना, ध्यान सुनना, ट्रायंगल का डेफिनेशन दिया, उसके बाद ट्रायंगल के कितने टाइप हैं, त्रिभुज के कितने प्रकार हैं, तो ये मैं बताया कि त्रिभुज को दो आधार पे बांटा गया है, एक भुजा के आधार पे और एक कोण के आधार पे। भुजा के आधार पे त्रिभुज का नाम उनके भुजाओं को देख के बोला जाएगा, समझने वाली बात है, खूब प्यार से समझना। भुजा के आधार पे त्रिभुज का नाम उनकी भुजाओं को देख के बोला जाएगा, ठीक है। कोण के आधार पे त्रिभुज का नाम उनके कोण को देख के बोला जाएगा, इतनी सी बात पकड़ा, उनके कोण को देख के बोला जाएगा, है ना भाई। इतनी सी बात अगर सबका क्लियर होना, एक बार कमेंट सेक्शन में सारे बच्चे कमेंट कर दीजिए, है ना भाई। फिर उसके बाद आपको आगे बढ़ाते हैं। भैया डिवाइड नहीं आता है तो जाके एक काम करो, हमारे कोचिंग के बगल में ना एक लाइब्रेरी तैयार हो रहा है, मतलब मकान बन रहा है, यहां आओ और उसमें तुमको हम ईंटा सीमेंट ढोने का नौकरी लगा देते हैं, सारा जोड़ घटाओ गुणा भाग अपने आप सीख जाओगे, मात्र दो दिन नौकरी करना है। दस घंटा जब नौकरी करोगे ना, ईंटा उठाओगे चार सौ रुपये डेहारी में, आ, सब फगुनिया याद आ जाएगी, जितना भी फगुनिया के चक्कर में लगे हुए हो। <clears throat> अब मेरी बात सुनिएगा प्यारे, मैंने क्या बताया कि भुजा के आधार पे जो त्रिभुज होगा उसको उसके भुजाओं को देख के बोलेंगे, जो कोण के आधार पे होगा उसके कोण को देख के हम बता देंगे कम कोण है कि अधिक कोण है कि न्यून कोण है। लेकिन कोण वाले में क्या बताया था कि उनके सभी कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होना ही चाहिए। प्यारे अब कहानी ट्विस्ट आ जाएगी। ये सारी बातें आप नोट कर लिए होंगे, छाप लिए होंगे, लेकिन जो सीरियस कैंडिडेट हैं आप में से, जो प्यारे विद्यार्थी जो एकदम सीरियसली पढ़ना चाहते हैं प्यारे, आपसे मैं बता दूं, नोट कर लीजिएगा, अगर नहीं भी किए होंगे तो वीडियो को पीछे करके नोट कर लीजिएगा। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना प्यारे। अब अगर मैं एक त्रिभुज देता हूं, एक त्रिभुज, इस बात को खूब प्यार से समझिएगा, मतलब यहां पे बढ़िया बढ़िया पढ़ा लिखल विद्यार्थी सब बकलोल हो जाता है, समझ रहे हो? हाँ विनोद गजोधरा का कह रहा है प्यारे, एक बात बताओ, मान लिया कि एक त्रिभुज है चार सेंटीमीटर।
एक त्रिभुज है सोलह, हम्म, चार, इस त्रिभुज की एक भुजा है चार सेंटीमीटर की, ये भुजा भी चार सेंटीमीटर, और ये भुजा मैं रखता हूँ सात सेंटीमीटर। खूब प्यार से समझना। अब जितने भी मेरे सीरियस कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं लाइव सेशन में, प्यारे अगर मैं आपसे यहाँ पे पूछूँ कि प्यारे एक बात बताओ, भुजा के आधार पे त्रिभुज कैसा है, जल्दी से नाम बताओ। और सभी बच्चे अब जल्दी से कमेंट कर दो, भुजा के आधार पे कैसा त्रिभुज है, क्योंकि यहीं से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। जल्दी से बताओ, मैं यहाँ पे नाम लिखूं। भुजा के आधार पे कैसा त्रिभुज है? शाबाश मेरे शेर, वेरी गुड जियो। सबसे पहला आंसर है जगदीश्वर दिवांगान। भैया हम आपका नाम नहीं पढ़ पाए सही से, माफ कीजिएगा। रोली श्रीवास्तव, रंजन यादव, जय हिंद बाबू, जय हिंद मेरे शेरों। इससे ही प्यार से पढ़ते रहना, आग लगा देंगे पक्का कह रहे हैं। आज 45-50 लाइव वॉचिंग दिख रहे हो, तुम्हारा प्यार आशीर्वाद रहा। और क्लास के बाद जितने बच्चों को मजा आएगा ना, सब अपना चार चार को दोस्त को शेयर करेगा। गंगा सिंह कहते हैं sir can I read your class, I hope आपको ऑब्जेक्शन नहीं होगा, मैं क्लास नाइन्थ में पढ़ती हूँ। बेटा बहुत बहुत शुभकामनाएँ, आशीर्वाद आपको जो भी हैं गंगा सिंह जी, बहुत बहुत शुभकामनाएँ, आशीर्वाद। <clears throat> रोली श्रीवास्तव, बड़ा मुश्किल से ही टाइम मिला है बेटा, कर देंगे वक्त के साथ टाइम चेंज कर देंगे। आपका रिक्वेस्ट मैं कई दिनों से देख रहा हूँ। समद्विबाहु त्रिभुज, क्या? समद्विबाहु त्रिभुज, बहुत शानदार, आइसोसेलेस ट्रायंगल। प्यारे मेरी बात को खूब प्यार से समझना। जैसे ही मैंने आपसे नाम पूछा तो सबसे पहला काम आपका रहा होगा, इस बात को सुनिएगा खूब प्यार से। <clears throat> सबसे पहला काम आपका रहा होगा कि इनके भुजाओं को, इनके भुजाओं को आपने क्या किया, असेंडिंग ऑर्डर में सेट किया, और पहली दो भुजाओं का योग, पहली दो भुजाओं का योग अगर तीसरी से बड़ी है तो त्रिभुज बन रहा है, और अगर बन रहा है तो कैसी त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज। लेकिन सोचने की बात है, अगर इसी त्रिभुज को, इसी त्रिभुज को मैं कहूँ कि तुम मुझे ये बताओ कि कोण के आधार पे इस त्रिभुज का क्या नाम दूँ, कोण के आधार पे इस त्रिभुज का क्या नाम दूँ। अब बहुत बच्चा सब दांत चियार देगा। ध्यान से समझना, हम पूछना क्या चाह रहे हैं आपसे। जो होशियार होशियार बन रहा होगा, जकरा बुझा रहा होगा कि हम बहुत इंटेलिजेंट हैं, तुमसे हम पूछ रहे हैं कोण के आधार पे क्या नाम दूँ इसका। <clears throat> जल्दी से कमेंट करो, कोण के आधार पे क्या नाम दूँ।
शब्द को ध्यान से पढ़ो, कोई बुड़बक सब इसी में आइसोसेलेस तो इक्विलेटरल लिख रहा है। अरे भैया हम कोण के आधार पे पूछ रहे हैं, इस त्रिभुज का कोण के आधार पे क्या नाम दूं ये बताओ। <clears throat> जल्दी से सुनिएगा, ये जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है इसकी वैल्यू मैं ऊपर वाले ट्रायंगल में सेट करता हूं, है भाई चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर। क्लियर है? यहां से मैं चीजें मिटा रहा हूं, ठीक है बेटा। भुजा के आधार पे तो तुम लोग एक्सपर्ट हो गए हो, लेकिन, लेकिन इसी त्रिभुज का जवाब मैंने आपसे पूछ दिया कि कोण के आधार पे बताओ क्या नाम होगा। कोण के आधार पे क्या नाम होगा, कोण के आधार पे बताओ। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहला काम खूब प्यार से समझो, थोड़ा सा ध्यान देने की बात है। कोई भी त्रिभुज होगा उनके भुजाओं को आप असेंडिंग ऑर्डर में सेट कर लेना, उनके भुजाओं को असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहला काम उनके भुजाओं को असेंडिंग ऑर्डर में सेट कर लेना। अगर इस त्रिभुज में कोण लिखा होता, समझने की बात है, अगर इस त्रिभुज में कोण दिख रहा होता तब तो बता देते कि न्यून कोण बन रहा है कि सम कोण बन रहा है कि अधिक कोण बन रहा है। <clears throat> लेकिन कोण नहीं दिख रहा है, भुजा दिख रहा है। भुजा दिखने के बावजूद, सुनो मेरी शब्दों को ध्यान से, भुजा दिखने के बावजूद अगर कोण के आधार पे पूछा जाए तो क्या करेंगे? तो खूब प्यार से समझिएगा। सबसे पहला काम इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिखेंगे। बढ़ते क्रम में तो लिखना ही पड़ेगा, क्योंकि हमें पता तो करना पड़ेगा कि त्रिभुज बन भी रहा है कि नहीं बन रहा है। क्लियर? उसके बाद सुन लो प्यारे, खूब प्यार से, उसके बाद क्या बोला मैं कि भैया सबसे पहला काम इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिखेंगे। अब, अब ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनना। सबसे पहला काम इनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिखेंगे। यदि तीसरी भुजा का वर्ग, पहली बोल दिया कि ध्यान सुनना, यदि तीसरी भुजा का वर्ग, शब्दों को सुनो प्यार से, तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग से छोटी हो जाए, देखो ना छोटा सा मुंह है तीसरी के तरफ, शब्दों को प्यार से समझिए, जिंदगी में भूलोगे नहीं। यदि तीसरी भुजा का वर्ग, सबसे पहला काम क्या करना है, उनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिख लेना है। और यदि तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों, वर्ग वर्ग, तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों से छोटी हो जाए, से छोटी हो जाए तो छोटे एंगल वाला triangle acute angle triangle, छोटे एंगल वाला triangle एक्यूट एंगल triangle. कोई भी ट्रायंगल हो, सबसे पहला काम उनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिख लेंगे। अगर तीसरी भुजा का स्क्वायर है भाई, सबसे पहला काम उनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिख लेंगे। अगर तीसरी भुजा का स्क्वायर, खूब कंसंट्रेशन बना के रखना, तीसरी भुजा का स्क्वायर पहली दो भुजाओं के स्क्वायर के सम से, मतलब पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग से बड़ी हो जाए तो बड़े एंगल वाला ट्रायंगल ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग से अधिक हो जाए तो अधिक कोण वाला ट्रायंगल। तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग से, खूब प्यार से समझना, लास्ट स्टेप है। तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग से, लेकिन ये काम बाद में करना है। सबसे पहला काम, फिर से रिपीट कर रहा हूं, सबसे पहला काम कि भैया उनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिखेंगे। उम्मीद करता हूं कि सबको समझ में आ रही होगी बात प्यारे, क्योंकि बार-बार मौका नहीं मिलेगा मुझे भी इतने डिटेल में पढ़ाने का। सबसे पहला काम उनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में लिखेंगे। तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग से, पहली दो भुजा के वर्गों के उसके छोटा हो जाए तो छोटे एंगल वाला ट्रायंगल न्यूनकोण त्रिभुज। सबसे पहला काम उनके भुजाओं को बढ़ते क्रम में सेट करेंगे। मेरे साथ साथ गुनगुनाओ जहां भी बैठे हो। यदि तीसरी भुजा का शब्द ध्यान रखिएगा, एक ही भाषा पे तीनों आधारित है, और किसी भी किताब को उठा के देख लीजिएगा, ये भाषा नहीं मिलेगी, सिर्फ एक किताब में मिलेगी, maths by nikhil chaudhary, जो किताब बहुत जल्द लॉन्च होने वाली है।
तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग से अधिक हो जाए तो अधिक कोण वाला त्रिभुज, और तीसरी भुजा का वर्ग पहली दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर हो जाए तो राइट एंगल ट्रायंगल, और यही तुम्हारा पाइथागोरस थ्योरम है। उम्मीद करता हूं प्यारे की बात समझ में आई होगी। जरा ईमानदारी से जितने भी मेरे प्यारे इतनी देर से एक घंटे से इस लाइव सेशन में मेरे साथ बने हुए हैं, जिनको भी कहानी समझ में आई है, जल्दी से एक बार थम्स अप कर दो ताकि आपको भी फ्री कर दूं, आप भी जाओ घर और हम भी पहुंचे अपने घर। <clears throat> जल्दी से भाई, एक मेरा इंटरनेशनल क्राउड, एक बच्चा कहता सर मैं पाकिस्तान से देख रहा हूं। भैया तुम दुबई चले जाओ, अफगानिस्तान चले जाओ। जी जितने ही बच्चे फिलहाल लाइव सेशन में जुड़े हुए हैं जल्दी से एक बार चलिए तो प्यारे मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। फिर हमारी मुलाकात कल रात आठ बजे होगी, क्लियर है? और उम्मीद करता हूं कि क्लास को बहुत प्यारे ढंग से आपने एंजॉय किया होगा। मिलते हैं कल रात आठ बजे अपने सेम टाइम पे। एक बच्ची मेरी फेवरेट स्टूडेंट रोली श्रीवास्तव हैं, उनका कहना है कि सर जी टाइम चेंज कर दीजिए। बेटा बहुत जल्द मैं टाइम देखता हूं, कुछ आगे पीछे अगर संभव होगा तो करूंगा, है ना। फिर हमारी मुलाकात कल रात आठ बजे होगी। आप अपना ख्याल रखिएगा, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, अपने से बड़ों का सम्मान करते रहिएगा, छोटों को प्यार देते रहिएगा। गुड नाइट, शुभरात्रि, और जितना वक्त हो सके अपने आप को संवारने में लगाइए। जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much, take care and good night to all of.